नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का KarmVeer(ICS) में, जहां पर मैं मधु पूरी indianpolity को M.C.Q वाइज कवर करा रही हूं। आज का लेक्चर नंबर 15 है और ये बेस्ड है directive principle of state policy. आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अगर indianpolity आपके सिलेबस में है तो ये पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप जब भी एग्जामिनेशन हॉल में बैठें तो एग्जाम देने से पहले इस पूरी की पूरी प्लेलिस्ट को कम से कम 3 से 4 बार जरूर देखें, जिससे कि एग्जामिनेशन हॉल में आप पॉलिटी के क्वेश्चंस को अच्छे से सॉल्व कर पाएँ। इसी उम्मीद के साथ चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। Question number first, which of the following is not the objective of the directive principle of state policy? निम्नलिखित में से कौन सा राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों का उद्देश्य नहीं है? आपके ऑप्शन हैं A to establish a welfare state, एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना, B to ensure socio economic welfare, सामाजिक आर्थिक कल्याण सुनिश्चित करना, C to promote international peace and security, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना, या D to establish a religious state, धार्मिक राज्य की स्थापना करना। तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option D to establish a religious state इसका उद्देश्य नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 2, consider the following statement regarding the directive principle of state policy. पहला, these principle spell out the socio economic democracy in the country. दूसरा, the provisions contained in these principle are not enforceable by any court. Which of the statement given above is are correct? राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, ये सिद्धांत देश में सामाजिक आर्थिक लोकतंत्र की व्याख्या करते हैं। दूसरा, इन सिद्धांतों में निहित प्रावधान किसी भी न्यायालय द्वारा लागू नहीं किए जा सकते हैं। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा सही है? इन दोनों कथन में से जो कथन सही है उसका आपको चुनाव करना है। तो दूसरे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? तो जो देखिए दोनों के दोनों ही स्टेटमेंट जो है ये बिल्कुल सही है। The these principle spell out of the socio economic democracy in country, ये बिल्कुल सही है। और the provision contained in these principle are not enforceable by any court, ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो इस तरीके से देखिए option C both 1 and 2 ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। C is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Question number three, with reference to the provisions contained in part 4 of the Constitution of India, which of the following statement is are correct? पहला, they shall be enforceable by court. दूसरा, they shall not be enforceable by any court. तीसरा, the principle laid down in this part are to be influence the making of law by the state. Select the correct answer using the code given below. Bharat के संविधान के भाग चार में निहित प्रावधानों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला, वे न्यायालयों द्वारा प्रवर्तनीय होंगे। दूसरा, वे किसी भी न्यायालय द्वारा प्रवर्तनीय नहीं होंगे। तीसरा, इस भाग में दिए गए सिद्धांत राज्य द्वारा कानून बनाने को प्रभावित करने के लिए है। नीचे दिए कोड का उपयोग करके सही उत्तर का चुनाव करना है। तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा सही स्टेटमेंट है, ठीक है। और पार्ट फोर क्या है? Directive principle of state policy. तो तीसरे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा बताइए? तीसरे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? देखिए, जो दूसरा स्टेटमेंट है कि they shall not be enforceable by court, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही, क्योंकि डीपीएसपी को कोर्ट के द्वारा एनफोर्स नहीं किया जा सकता। और तीसरा स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि the principle laid down in this part are to be influence the making of law by the state, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन डी देखिए, इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option D, two and three only. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number four, the concept of included in the constitution of India is the. Bharat के संविधान में किस अवधारणा को शामिल किया गया है? आपके ऑप्शन हैं A, directive principle of state policy, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, B, fourth schedule of the constitution, संविधान की चौथी अनुसूची, तीसरा फंडामेंटल राइट्स, मौलिक अधिकार, चौथा प्रियम्बल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान की प्रस्तावना। चौथे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा बताइए आप लोग? चौथे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर होगा option A, directive principle of state policy, ठीक है। और ये आर्टिकल 36 से लेके 51 तक इंक्लूडेड है और part four of the constitution में लिखा गया है। इसका मतलब क्या होता है कि to establish a welfare state, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number five, which part of the constitution of India describe the model of welfare state? Bharat के संविधान का कौन सा भाग कल्याणकारी राज्य के मॉडल का वर्णन करता है? आपके ऑप्शन हैं ए फंडामेंटल राइट्स, मौलिक अधिकार, बी फंडामेंटल ड्यूटीज, मौलिक कर्तव्य, सी द प्रियम्बल, प्रस्तावना, या D directive principle of state policy, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। तो पांचवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option D, directive principle of state policy.
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number six, which part of the constitution of India declare the ideal of welfare state? Bharat के संविधान का कौन सा भाग कल्याणकारी राज्य का आदर्श घोषित करता है? आपके ऑप्शन हैं A directive principle of state policy, B fundamental right, C preamble या डी सेवन शेड्यूल। तो किसके थ्रू हमें वेलफेयर स्टेट का ज्ञात होता है? आपके आंसर क्या होंगे इसमें? छठे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option A directive principle of state policy. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number seven, the idea of India as welfare state is found in. कल्याणकारी राज्य के रूप में भारत का विचार कहाँ पाया जाता है? आपके ऑप्शन हैं A preamble of the constitution, संविधान की प्रस्तावना, बी फंडामेंटल ड्यूटीज, मौलिक कर्तव्य, C directive principle of state policy, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, या D both A and C, दोनों में ए और सी। तो सातवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? बताइए, सातवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर होगा option D both A and C. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number eight, consider the following statement with reference to the Constitution of India. The directive principle of state policy constitute limitation upon, पहला लेजिस्लेटिव फंक्शन, दूसरा executive function. Which of the above statement is are correct? निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। भारत के संविधान के संदर्भ में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, पहला विधायी कार्य पर सीमाएं बनाते हैं, दूसरा कार्यकारी कार्य पर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इससे हमें बताना है कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो कथन सही है। ठीक है, इनमें से कौन सा कथन सही है। याद रखिएगा क्वेश्चन में करेक्ट पूछ रहा है कि इनकरेक्ट होता है। कई बार हम क्वेश्चंस को गलत तरीके से पढ़ लेते हैं और समझ लेते हैं और गलत आंसर लगाकर आ जाते हैं। तो बहुत ही ध्यान से ट्रू फॉल्स लिखा है कि करेक्ट है कि इनकरेक्ट लिखा है, इस पे आप बहुत ध्यान दे के क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश किया कीजिए। तो आठवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option D neither one nor two. ठीक है, किसी पे भी फंक्शन ये नहीं लगाता है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number nine, the directive principle of state policy of the constitution of India is taken from the constitution of which country? Bharat के संविधान के राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस देश से लिए गए हैं? आपके ऑप्शन हैं A Australia, B America, D C France, D Ireland. नवे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option D Ireland.
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 10, the Indian constitution borrowed the directive principle of state policy from the constitution of which of the following countries? भारतीय संविधान ने राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को निम्नलिखित में से किस देश के संविधान से उधार लिया है? आपके ऑप्शन हैं A United Kingdom, B United State of America, C Ireland या डी जापान। दसवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option C Ireland. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 11, in Indian constitution the idea of the directive principle of state policy has been taken from the constitution of. भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का विचार किसके संविधान से लिया गया है? आपके ऑप्शन हैं A Ireland, B Canada, C South Africa, D Australia. ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option A Ireland. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 12, directive principle of state policy are, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हैं। ए जस्टिसिएबल न्याय संगत, बी नॉन जस्टिसिएबल गैर न्याय संगत, सी फंडामेंटल राइट मौलिक अधिकार, या D none of the above इनमें से कोई नहीं। तो डायरेक्टिव प्रिंसिपल स्टेट पॉलिसी क्या है बताइए। बारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ये है नॉन जस्टिसिएबल, ठीक है। इस नॉन जस्टिसेबल का मतलब क्या होता है कि इसको कोर्ट के द्वारा एनफोर्स नहीं किया जा सकता, ठीक है। They are not enforceable in any court of law. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 13, according to the constitution of India which of the following are fundamental to the governance of the country? Bharat के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से क्या देश के शासन के लिए मौलिक है? आपके ऑप्शन है ए फंडामेंटल राइट मौलिक अधिकार, बी फंडामेंटल ड्यूटीज मौलिक कर्तव्य, C directive principle of state policy राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, या D fundamental right and fundamental duties मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य। तेरहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर होगा option C directive principle of state policy, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 14, under the Indian constitution concentration of wealth violate, भारतीय संविधान के अंतर्गत धन का संकेंद्रीकरण उल्लंघन करता है। A the right to equality समानता का अधिकार, B the directive principle of state policy राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, C the right to freedom स्वतंत्रता का अधिकार, D the concept of welfare state कल्याण कांड की अवधारणा। चौदहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option B the directive principle of state policy.
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 15, equal pay for equal work has been enshrined in the Indian Constitution as one of the. भारतीय संविधान में समान कार्य के लिए समान वेतन इसमें से एक के रूप में सुनिश्चित किया गया है। आपके ऑप्शंस हैं ए फंडामेंटल राइट, मौलिक अधिकार, B directive principle of state policy, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, सी फंडामेंटल ड्यूटीज, मौलिक कर्तव्य, डी इकोनॉमिक राइट, आर्थिक अधिकार। पंद्रहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? बताइए। पंद्रहवें क्वेश्चन का आंसर होगा option B directive principle of state policy. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 16, which of the following is not a fundamental right? निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? आपके ऑप्शन हैं ए राइट अगेंस्ट एक्सप्लोइटेशन, शोषण के विरुद्ध अधिकार, B equal pay for equal work, समान काम के लिए समान वेतन, सी इक्वलिटी बिफोर लॉ, कानून के समक्ष समानता, या D right to freedom of religion, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। तो सोलहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option B equal pay for equal work. ये हमारा फंडामेंटल राइट नहीं है। ये किसमें आता है? ये हमारे डीपीएसपी में आता है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 17, which one of the following is included in the directive principle of state policy? राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में निम्नलिखित में से कौन सा शामिल है? आपके ऑप्शन हैं A protection in respect of conviction for offence, अपराधों के लिए सजा के संबंध में संरक्षण, B protection of life and personal liberty, जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की सुरक्षा, C protection of interest of minorities, अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा, या D equal pay for equal work for both man and woman, पुरुषों और महिलाओं दोनों के लिए समान काम के लिए समान वेतन। सत्रहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? इसमें से कौन सा जो है वो डीपीएसपी में शामिल नहीं है? इसमें से कौन सा, सॉरी, कौन सा शामिल है ये पूछ रहा है कि which one of the following is included in the directive principle of state policy, कौन सा इसमें इंक्लूडेड है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option D equal pay for equal work for both man and women. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 18, Panchayati Raj system in India is laid down under. Bharat में पंचायती राज व्यवस्था किसके अंतर्गत निर्धारित की गई है? आपके ऑप्शंस हैं ए फंडामेंटल राइट, मौलिक अधिकार, बी फंडामेंटल ड्यूटीज, मौलिक कर्तव्य, C directive principle of state policy, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, या डी इलेक्शन कमीशन।
एक्ट, चुनाव आयोग अधिनियम। अठारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option C, directive principle of state policy. ठीक है, आर्टिकल 40 के अंतर्गत ये कवर होता है पंचायती राज। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 19, match list 1 with list second and select the correct answer using the code given below. Abolition of title ये किससे रिलेटेड है? ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत ये किससे रिलेटेड है? To provide the opportunities for education ये the child between 6 to 14 year age, और India that is a Bharat is the union of state ये किससे रिलेटेड है? इधर आपकी दूसरी तरफ दिया गया है DPSP, union and territories, fundamental right और फंडामेंटल ड्यूटीज। तो उन्नीसवें क्वेश्चन का आप लोग भी मिलान कीजिए, कैसे होगा बताइए, मिलान कीजिए। 5 टू 10 सेकंड में इसका मिलान करके क्वेश्चंस को कमेंट किया कीजिए। चलिए इसका हम मिलान करते हैं। तो एबोलिशन ऑफ टाइटल किसमें आता है? ये फंडामेंटल राइट से बिलोंग करता है। ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत क्या है? ये डीपीएसपी से बिलोंग करता है। To provide the opportunities for education to the child between 16 to 14 year age, ये क्या है? ये फंडामेंटल ड्यूटीज है। और India that is a Bharat is union of state, ये the union and its territory से बिलोंग करता है। तो चलिए अब इसका मिलान करते हैं, कैसे होगा। फर्स्ट का हो जाएगा 4, ठीक है, नहीं सॉरी, फर्स्ट का होगा 3, सेकंड को होगा 1, सी का होगा 4 और डी का होगा 2। 3 1 4 2, 3 1 4 2 किसमें है? ऑप्शन बी में है। तो B is the right answer. उन्नीसवें का क्या होगा? Option B. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 20, which one of the following article directs state government to organise village panchayat? निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकार को ग्राम पंचायतों का आयोजन करने का निर्देश देता है? आपके ऑप्शन हैं A article 32, B article 40, C article 48, D article 51। तो 20 क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी आर्टिकल 40। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 21, which one of the following articles directs the state governments to organise the panchayat? निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को पंचायतों को संगठित करने का निर्देश देता है? आपके ऑप्शन हैं A article 33, B article 40, C article 48, D article 50, E none of the above या more than one of the above. तो विलेज पंचायत के लिए कौन सा आर्टिकल है बताइए? इक्कीसवें का आंसर क्या हो जाएगा? Option B article 40।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 22, under the constitution of India organisation of village panchayat is a. Bharat के संविधान के तहत ग्राम पंचायत का संगठन है। आपके ऑप्शन हैं A fundamental right, B fundamental duties, C directive principle या D none of the above. बाईसवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option C, organisation of village panchayat किसमें कवर होता है? Directive principle of state policy में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 23, match list 1 with list second and select the correct answer using the code given below. मैं अब आर्टिकल को वो किससे रिलेटेड है इसका मिलान करना है। आर्टिकल 40, आर्टिकल 41, आर्टिकल 44 और आर्टिकल 48, इसका हमें मिलान करना है। देखिए तो जो आर्टिकल 40 है वो क्या है? रिलेटेड है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत से। Article 41 right to work, education and public assistance in certain cases. Article 44 uniform civil code से और article 48 organisation of agriculture and animal husbandry. इस तरीके से ए का हो जाएगा, बताइए बताइए ए का होगा ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत, ठीक है। फिर बी का क्या हो जाएगा? Article 41 right to work, article 44 uniform civil code और आर्टिकल 48 ऑर्गेनाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर। तो आंसर क्या होगा? 1 2 3 4। ऑप्शन ए देखिए, A is the right answer, 1 2 3 4। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 24, which one of the following is not correctly match. इसमें से कौन सा जो मैच नहीं है वो हमें बताना है। The separation of judiciary from executive, article 50, the promotion of educational and economic interest of scheduled caste and scheduled tribe, article 46, the promotion of cooperative societies, article 43A, the organization of village panchayat and enable them to function as a unit of self government, article 40। चौबीसवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, ठीक है। जो the promotion of cooperative society किसमें है? आर्टिकल 43 बी में है, ठीक है, ना कि 43 ए में है। तो इस तरीके से इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 25, which one of the following is not correctly match. निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है वो हमें बताना है। आपके ऑप्शन हैं क्या थे? Article 39 equal justice and free legal aid, article 40 organisation of village panchayat.
Article 44 uniform civil code, article 48 separation of judiciary from executive. तो इसमें से कौन सा सम्मिलित नहीं है ये बताना है। 25 का आंसर क्या हो जाएगा? Option D, article 48। Article 48 किससे रिलेटेड है? Organisation of agriculture and animal husbandry. ठीक है, तो आज के हमने सेट ऑफ 25 क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया है। अगर आप सभी को ये सीरीज अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को KarmVeer ICS। Thank you, thank you for watching.